हे दोस्तों, welcome back to my channel garden and natures lover में। I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सो, आज हम बात करेंगे fungicide के बारे में, कौन से fungicide हमारे प्लांट के लिए सही होते हैं और कौन से fungicide Contact होता है और कौन सा सिस्टमिक होता है। तो, तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि fungicide हम यूज़ ही क्यों करते हैं, fungicide होता क्या है। तो देखिए, बेसिकली fungicide एक फफूंदनाशक होता है, जिसे हिंदी में फफूंदनाशक बोला जाता है। फफूंदनाशक वो होता है जैसे आपके पौधे में आ, जैसे अभी ठंड आ रही है तो ठंड के टाइम में ऐसे देखा जाता है कि पौधे के पत्ते कर्ल हो जाते हैं, ऊपर से पाउडर टाइप के दिखते हैं, डस्ट टाइप के वाइट वाइट दिखते हैं। तो इस कंडीशन में हमें क्या यूज़ करना चाहिए, तो fungicide का यूज़ करना चाहिए। तो fungicide बेसिकली फफूंद को ख़त्म करने के लिए, उसको किल करने के लिए फन इसका यूज़ किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे तीन fungicide मैंने रखा है, एक आपका Mancozeb है, यहाँ पे साफ है और आपका एक Carbendazim है। तो बात कर लेते हैं, तीनों ये fungicide जो है तीनों अलग टाइप के हैं। जो साफ है अलग है, प्लस आपका जो Mancozeb है वो अलग है और Carbendazim अलग है। तो देखिए यहाँ पे दो टाइप के आ, मैं मेनली दो टाइप की बात करूँगी। एक Contact fungicide है, एक आपका सिस्टमिक है। Contact वो होता है जैसे कि आप प्लांट के ऊपर स्प्रे कर रहे हैं, अगर उसमें फंगस है वो अगर Contact में आता है तो तुरंत उसका किल हो जाता है। दूसरा ये होता है सिस्टमिक। सिस्टमिक का ये होता है कि अगर आप ऊपर में कभी-कभी ऐसा होता है प्लांट के सेल्स में जो होता है फंगस सर्वाइवल करते हैं, तो उस कंडीशन में ये होता है कि Contact काम नहीं करता है तो सिस्टमिक काम करता है। सिस्टमिक ये होता है कि आप चाहे पत्तों के सतह पे दे या पूरे प्लांट पे स्प्रे करें, तो बेस्ट होता है कि आप सिस्टमिक यूज़ करें, क्योंकि अभी जो सीज़न आ रहा है winter फ्लावर का सीज़न आ रहा है, फ्लावरिंग टाइम का होता है। ठंड के टाइम में क्या होता है, फंगस का अटैक बहुत ज़्यादा होता है, अदर सीज़न के अकॉर्डिंग ठंड के टाइम पे बहुत ज़्यादा होता है। तो देखिए यहाँ पे आपका जो Mancozeb है वो आपका 75% है और Carbendazim 50% WP होता है। देखिए इसका आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसका एक्सपायरी डेट हमेशा देख के लीजिएगा, नहीं तो आपके प्लांट को हार्म कर सकता है। और ये जो है आपका रेट भी, इसका जो प्राइस है वो भी सही है। देखिए यहाँ पे 100 ग्राम का है, प्लस इसका आपका कंपनी भी सही है। यहाँ पे देखिए 250 ग्राम का है, जो आपका कितना पड़ रहा है, एक सौ sixty four rupees on sixty four rupees पड़ रहा है आपका पर पैकेट। और आपका Carbendazim पड़ रहा है एक सौ पचास रुपये। तो देखिए दोनों क्या, दोनों अलग अलग रेट है, बट मेरा सजेशन ये है कि आप साफ यूज़ करें, क्योंकि बहुत लोगों को ये नहीं पता है कि हमें कितना कंसंट्रेट मिला के, जिनको पता है उनके लिए सही है, दोनों पैकेट आप अलग ख़रीद के आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन साफ में क्या होता है ना, आपका Contact एंड सिस्टमिक दोनों मिक्स होता है आपका, इसमें Carbendazim भी होता है, Mancozeb भी होता है।
तो इसमें क्या होता है, आपका प्राइस भी सही रहता है, कम क्वांटिटी में भी मिल जाता है, प्लस आपको ये इशू नहीं रहती है कि आपको कितना परसेंट इसमें यूज़ करना है, कितना मिलाना है। ये आपका पूरा प्रॉपरली मिक्स रहता है। आप पर लीटर के हिसाब से तीन ग्राम चार ग्राम यूज़ कर सकते हैं अगर आपका बहुत ज़्यादा अटैक होता है। साफ उन लोगों के लिए सही है जो शुरुआती टाइम पे जो स्टार्ट करते हैं गार्डनिंग, उनके लिए सही है, क्योंकि कंसंट्रेट नहीं पता होने से आपके प्लांट को जला देगी ये, तो ये बेस्ट होता है। तो ये देख सकते हैं Carbendazim आपका बारह परसेंट है, Mancozeb आपका सिक्सटी थ्री परसेंट है। तो ये बेस्ट होता है कि आप डायरेक्टली साफ का यूज़ करें। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें Contact एंड सिस्टमिक दोनों नहीं मिलते हैं मार्केट में, तो एक साथ अगर साफ मिल जाता है तो बेस्ट होता है। अभी विंटर फ्लावरिंग का सीज़न आ रहा है,
सो, सबसे अच्छा रहता है कि आपका फ्लावरिंग आने से पहले, फ्रूटिंग आने से पहले अगर आप एक दो बार अगर स्प्रे करते हैं। नर्सरी में भी जब प्लांट को रिपोर्टिंग किया जाता है, छोटा रहता है, उसके रिपोर्टिंग के दस दिन बाद स्प्रे कर दिया जाता है, फिर उसके पंद्रह दिन बाद फिर से करते हैं। सो इस तरीके से आप अपने प्लांट का मेंटेन कर सकते हैं, जिससे आपके प्लांट में फंगस का अटैक नहीं होगा। और जब अगर आपके प्लांट में फंगस का अटैक हो जाता है, फिर उसको रिकवर करने में बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा पहले अगर ध्यान देंगे, फंगस का fungicide का यूज़ करेंगे तो बेस्ट होता है। सो हे दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।